साहब से बात कीजिए और किसी के लिए कुछ कर सकते हैं तो वो करिए। अटल डुल्लू जी के जाके बोलिए कि अपनी आंखें खोलिए, जागिए और कुछ करिए। अब ये वो वक्त नहीं रहा कि हम अब लोगों को बेवकूफ बनाएं। आप अपनी पॉलिटिक्स करके अब इस वक्त भी लोगों को बेवकूफ बनाएंगे तो लोग, मुझे लगता है, जूते मारेंगे आपको पकड़ के यहाँ पर। तो
कि अब आप बार बार कहीं कहीं जा जाके टाइम वेस्ट मत कीजिए, ना लोगों का, ना अपना और ना ही जो लोग काम कर रहे हैं उनका। अब तो ये है कि विपक्षी, विपक्ष पार्टी के जो नेता हैं वो जितनी पावर इस वक्त उनमें है ना, वही पावर इस वक्त भाजपा के नेताओं में भी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
वो भी कोई कहीं कुर्सी पे, एमएलए की कुर्सी पे या कहीं नहीं बैठे हुए हैं, वो भी वही हैं जहाँ पर ये लोग हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
कंप्लेन कोई भी कर सकता है, सिर्फ उनकी क्या, किसी की भी हो सकती है।
हम्म। हम्म।
जो भी एसओपीज फॉलो नहीं करेगा उसकी कंप्लेन करें और जो कानूनन होगा वो कानून करेगा, उसमें कुछ भी नहीं।
हम्म।
अभी आपको पता चला कि यहाँ पर वेंटिलेटर चलते नहीं हैं।
चलते हैं।
Is this statement to give? क्या ये स्टेटमेंट है कि आप यहीं के हैं ना, आप जम्मू के हैं ना, आप जम्मू के रिप्रेजेंटेटिव हैं, तभी हम सुधार सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ पर हम इमेज बनाने के लिए लगे हुए हैं कि हमारी इमेज ना खराब हो जाए, मीडिया को, मीडिया अगर अंदर आ गई तो।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई महीनों पहले मैं ये बात बोल चुकी हूँ, जब तक रविंद्र रैना जी वहाँ पार्टी प्रेसिडेंट हैं, स्टेट प्रेसिडेंट हैं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी क्योंकि मेरी जब मेरी रविंद्र रैना जी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, मेरे बड़े भाई हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
उसके बाद ऐसा क्या हो गया कि आप उनको अपना नेता ही नहीं नहीं नहीं। हाँ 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 हाँ। ने कहा कि ऐसे लोगों को जूते पड़ने चाहिए।
नहीं, मैंने नहीं कहा कि जूते पड़ने चाहिए।
हाँ।
भी लोगों को बेवकूफ बनाएंगे तो लोग, मुझे लगता है, जूते मारेंगे आपको पकड़ के यहाँ पर।
मैंने ये कहा कि अगर ऐसा कोई इस तरीके इस वक्त भी अगर पॉलिटिक्स करेंगे तो लोग पकड़ के मारेंगे।
हाँ। इस हाँ। हाँ।
और ये जिनके इतनी देर होने से आज तक एडमिनिस्ट्रेशन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो उसे बिठाने का कोई मतलब ही नहीं बनता उस इंसान को, उसे हटाइए वहाँ से, कोई अच्छा आदमी लाइए जो काम कर सके।
हम्म। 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 हम्म।
मैं अटल डुल्लू जी की बात कर रही हूँ, इस वक्त उनके हाथ में पता नहीं क्या, वो कुछ नहीं लग रहा, मुझे नहीं लग रहा उनके हाथ में कुछ रहा है।
हम्म। हम्म।
और
जम्मू कश्मीर में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी तो जम्मू के लोगों को एक उम्मीद जगी थी कि अब जम्मू को एक नई पहचान दिलवाई जाएगी और जम्मू को अपना हक दिलवाएगी भारतीय जनता पार्टी। लंबा समय जो है भारतीय जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर में बिताया, लेकिन आज भी जम्मू की जनता को अपना हक दिलवाने से वंचित रही है भारतीय जनता पार्टी। विपक्षी पार्टियों की अगर मैं बात करूं तो विपक्षी पार्टी लगातार भाजपा पर निशाना साधती हुई नजर आ रही हैं और जम्मू कश्मीर की जनता भी भारतीय जनता पार्टी से काफ़ी ज़्यादा खफा है। अगर भारतीय जनता पार्टी के अपने ही नेता भारतीय जनता पार्टी पर सवाल उठाना शुरू कर दें तो इसका मतलब भारतीय जनता पार्टी में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। कल सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ, जो आदिति शर्मा हैं, नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं किसान मोर्चा की, एक बड़ा पोस्ट है उनके पास, और वो ही भारतीय जनता पार्टी, जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करूं तो उन्हीं नेताओं पर सवालिया निशान उठाते हुए नजर आई।
लोगों ने काफ़ी ज़्यादा उस वीडियो को पसंद किया और बहुत ज़्यादा लोगों ने उस वीडियो को प्यार भी दिया। आदिति शर्मा जी इस समय मेरे साथ मौजूद हैं, जो भारतीय जनता पार्टी की मेंबर भी हैं और अपनी ही पार्टी पर सवाल उठ उठाते हुए नज़र आती हैं। ये पहला ऐसा वाक़या नहीं है जब आदिति शर्मा जी ने अपनी ही पार्टी के नेताओं पर सवाल खड़े किए हों। इन्हीं से जानते हैं कि क्या पूरा मामला है, क्यों अपनी ही पार्टी के खिलाफ ये अक्सर बोलती हुई नज़र आती हैं। आदिति जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Bharatiya Janata party की अगर मैं बात करूं तो जम्मू की जनता काफ़ी ज़्यादा खफा है। विपक्षी पार्टियों का काम होता है दूसरी पार्टियों के खिलाफ बातें उठाना, और लेकिन जब अपनी ही पार्टी का कोई नेता अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ बोलना शुरू हो जाए तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो जम्मू की जनता तो नाराज़ है, उनकी नाराज़गी बिल्कुल सही है। और कल आपका एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ जिस पर आपने काफ़ी ज़्यादा बोला है अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ। क्यों ऐसा करती हैं आप? क्या कभी आपको डर नहीं लगता कि अगर आप अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ बोलेंगी तो आप पर एक्शन हो जाएगा?
देखिए, पहली बात तो मैंने अपनी पार्टी के खिलाफ कभी नहीं बोला है, लेकिन नेताओं के खिलाफ मतलब देखिए, जो काम करेंगे, जैसा काम करेंगे वैसा बोलना ज़रूरी है।
नेताओं के खिलाफ। हम्म।
अगर वो अच्छा काम करेंगे मैं अप्रिशिएट करूंगी, वो भी अच्छाई भी बताऊंगी लोगों को। अब गलत करेंगे तो वो भी बोलूँगी। इस वक्त मतलब जहाँ पर लोगों की जान बचाने की ज़रूरत है, इस वक्त अगर मैं पॉलिटिक्स करूँगी और मैं सिर्फ डिफेंड करती रहूँगी उन्हें, तो मुझे लगता है कि एक दिन मैं भी यहीं पड़ी होंगी किसी हॉस्पिटल में जहाँ पर सब लोग इस वक्त जा रहे हैं। तो आ, मुझे लगता है ये वो वक्त नहीं है। इस वक्त हमें अपने जम्मू कश्मीर की जनता के बारे में सोचना है और जो चीज़ जहाँ पर ख़राब नज़र आती है उसे बोलना ज़रूरी होता है, क्योंकि आ, सबसे पहले हम इस देश के वासी हैं, उसके बाद में मैं एक पार्टी की मेंबर हूँ, उसके बाद में मैं एक पा-, पार्टी की कार्यकर्ता हूँ। सबसे पहले ये देश मेरा है। मैं अगर पार्टी में आई हूँ, पॉलिटिक्स में आई हूँ, तो किसके लिए आई हूँ? मैं किसी नेता के लिए नहीं आई हूँ यहाँ पर, मैं जनता के लिए आई हूँ, मैं अपने सपोर्टर्स के लिए आई हूँ। मेरे लिए इम्पोर्टेंट है मेरे सपोर्टर्स, जो आ, हर किसी बात के लिए मुझ पर देखते हैं, मेरी तरफ देखते हैं। अगर कोई परेशानी हो तो वो मेरी तरफ देखते हैं। हमारी पार्टी के वर्कर्स भी ऐसे हैं जो आज शायद कहीं और जाना पसंद नहीं करते, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें वो रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। तो बार-बार बोल बोल कर कि मतलब आप सुधरिए, गलत कर रहे हैं, ये बोल बोल कर जब नहीं कोई ऐसा सुधर रहा तो अब एक हाई टाइम हो चुका है, मतलब अब एक हद हो चुकी है जब जम्मू कश्मीर की जनता इतनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुकी है कि अब वर्कर्स भी फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, क्योंकि फाइनली जो ग्राउंड पे लोग होते हैं, जो वर्कर्स ग्राउंड पे होते हैं, वही सुनते हैं। उनका जो रोष है, जनता का जो रोष है, वो किसने टॉलरेट करना है? वो उन्हीं लोगों ने टॉलरेट करना है जो जनता के बीच में खड़े होकर काम कर रहे हैं।
आदित्य जी, आपको यहाँ पर रोकूंगा, पहले वो जनता को वो वीडियो मैं आपको दिखा दूं जो कल वायरल हुआ है आदिति शर्मा जी का। पहले ये वीडियो देखें, उसके बाद आगे की चर्चा को हम बढ़ाएंगे।
जय हिंद।
आदरणीय रविंद्र रैना जी और बाकी सभी जो हमारे पार्टी के और बाकी सभी पार्टी के लीडर्स भी, आ, आप लोगों से सभी से एक गुजारिश है, प्लीज ये जो आप दौरे वौरे करने के लिए जा रहे हैं हॉस्पिटल्स में या कहीं पर, इससे बेहतर है आप कुछ फ्रूटफुल काम करें। और मुझे लगता नहीं कि अब आपको मुझे बताने की जरूरत है कि आपको क्या करना चाहिए, लेकिन फिर भी थोड़ी सी एक तजवीज है मेरी आ, कि ये जो आप यहाँ पर जाकर इनके लिए मुसीबत खड़ी करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस के लिए, क्योंकि वैसे ही वो काम नहीं करते और अकेले तो आप जाते नहीं, पूरी फौज लेकर जाते हैं। पता नहीं किस बात का डर है आपको, जनता से डर लगता है या किससे डर लगता है मैं नहीं जानती, लेकिन जो भी है आप इससे बेहतर होगा कि एलजी साहब के पास जाइए, आप सेंटर में जाइए, आप हेल्थ मिनिस्टर साहब से बात कीजिए और किसी के लिए कुछ कर सकते हैं तो वो करिए। अटल डुल्लू जी के जाके बोलिए कि अपनी आंखें खोलिए, जागिए और कुछ करिए। अब ये वो वक्त नहीं रहा कि हम अब लोगों को बेवकूफ बनाएं। आप अपनी पॉलिटिक्स करके अब इस वक्त भी लोगों को बेवकूफ बनाएंगे तो लोग मुझे लगता है जूते मारेंगे आपको पकड़ के यहाँ पर। तो प्लीज आप कुछ काम करिए। एंड वन मोर थिंग, मुझे लगता है कि इसके अलावा आपको uh, अगर जाने का शौक है तो कहीं बाहर जाइए और सैनिटेशन करवाइए, गलियों में जाइए, लंगर लगवाइए, कुछ और काम कीजिए। बाकी आपके पास कोई संवैधानिक पद ऐसा नहीं है कि आप किसी हॉस्पिटल में जाकर और आप कोई एक पेन भी इशू कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कर सकते। तो इसलिए जो हम कर सकते हैं, हमें वहां जाकर अपनी मांग उठानी चाहिए, क्योंकि आप मांग कर सकते हैं, मैं भी मांग कर सकती हूँ और हम वही कर सकते हैं, वही करें। हाँ, अगर कभी किसी को आपकी जरूरत है वहां पर और अगर आप उसकी जरूरत पूरी कर सकते हैं तो आप हॉस्पिटल में जरूर जाइए, लेकिन सिर्फ वहां पर एक डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए प्लीज वहां पे मत जाइए। वैसे ही वहां का हाल बुरा है, डॉक्टर्स वैसे ही काम नहीं करते, लेकिन आपको देखने के आने के लिए वहां पर पूरा स्टाफ जमा हो जाता है, वो जो कर रहे होते हैं वो भी नहीं करते। जय हिंद।
इस वीडियो में आपने देखा कि आदिति शर्मा जी ने उसका विरोध भी यहाँ पर किया। आदिति, आपने ये मुझे कहा कि पॉलिटिक्स हो रही है, कौन सी पार्टी जो है पॉलिटिक्स कर रही है? कि आपकी अपनी पार्टी जो पार्टी जो नेता हैं वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं?
<laughs> देखिए, इस वक्त सारी पॉलिटिकल पार्टीज़, कोई भी पार्टी हो, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं करती। देखिए, मैं तो जिसे सुधार मैं, मैं जिस पर अपना हक समझती हूँ मैं सिर्फ उसी को बोलती हूँ। मुझे क्या लेना देना बाकी पार्टीज़ के बारे में बोल बोल के, जिनसे देखिए उनसे जनता कोई उम्मीद नहीं है तो मुझे क्यों होगी? अगर उनसे उम्मीद होती तो जनता ने आज तेईस एम एल ए जो हमारे जम्मू कश्मीर के हैं, जम्मू के हैं, वो नहीं चुने होते। तो आज मैं किसी और की पार्टी की क्यों बात करूँ? मैं अपनी ही बात करूँगी जिनके लिए मैंने कभी लोगों से वोट मांगे थे, जिनके लिए मैंने उनके लिए मैं मैं गई थी लोगों के घर घर, डोर टू डोर हमने कंपेन की है इन लोगों के लिए, तो मैं तो उन्हीं की बात करूँगी। तो मुझे अगर उनमें कोई कमी नज़र आएगी तो मैं ज़रूर बोलूँगी, क्योंकि किसी भी नेता की वजह से मैं हमारी पार्टी भाजपा की या फिर हमारे जो सीनियर नेता हैं या फिर जो आ, हमारे प्रधानमंत्री जी हैं इस वक्त उनका नाम कहीं से भी हम नीचे गिरता नहीं देख सकते।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो आ, ये हमारा फ़र्ज़ भी है इस वक्त उन्हें आईना दिखाना जो यहाँ के लोग बैठे हुए हैं जो गलत कर रहे हैं क्योंकि इन्हें पता नहीं क्यों समझ नहीं आ रही आज भी समझ नहीं आ रही कि ये कितनी बड़ी मुसीबत में खुद हैं इस वक्त जो आ, जी।
हम्म। अदिति जी, मैं आपको यहीं पर रोकूंगा। आपने कहा कि गलत हो रहा है।
हाँ जी।
अगर भारतीय जनता पार्टी लोग के जो नेता हैं वो अलग-अलग जगहों पर जाकर अगर लोगों की सेवा करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर जनता की जो बातें हैं वो सुनने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसमें गलत कहाँ से आ रहा है?
देखिए, कोई सुनने की कुछ नहीं क्यों <laughs> कोशिश हुई है अभी तक, ये सब कुछ वो सब कुछ जानते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
मैंने यही आपसे कहा कि मैंने भी उस वीडियो में भी यही बात बोली है कि अब आप बार बार कहीं कहीं जा जा के टाइम वेस्ट मत कीजिए, ना लोगों का, ना अपना और ना ही जो लोग काम कर रहे हैं उनका।
हाँ, हाँ।
आप अब सही जगह जाइए, आप सब कुछ जानते हैं, ग्राउंड की स्थिति सब जानते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अगर मैं जानती हूँ, आप जानते हैं, तो वो नहीं जानते क्या?
हम्म।
अगर मैं जानती हूँ कि आज हॉस्पिटल में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, आप जानते हैं, मीडिया ने सब कुछ दिखा दिया है, तो अब वहाँ जाने के बाद कुछ एक्स्ट्रा थोड़ी दिखाई देगा, या फिर उनके जो डॉक्टर्स हैं उनको मैं हॉस्पिटल के बाहर बुलाकर सबसे पूछूंगी एक एक करके, वो मैं फ़ोन पे भी पूछ सकती हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब ज़रूरत क्या है, जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटर, जो हमारे एलजी साहब हैं, उनके पास जाएं और अपने जम्मू की डिमांड रखें, अपने लोगों की डिमांड रखें कि हम यहाँ पर किस चीज़ से जूझ रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
कश्मीर ने अपने आप को संभाल लिया, वो तैयार था इस पैंडमिक के लिए, ये इस सेकेंड वेव के लिए, लेकिन हमारे जम्मू को तैयार क्यों नहीं किया गया?
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
आज डीआरडीओ का एक हॉस्पिटल वहाँ पर बन रहा था, उसका अब कोई पता नहीं वो कब बन रहा है।
हम्म।
उसके साथ में आप बिल्डिंग देख सकते हैं, भगवती नगर की यात्री भवन है, वहाँ दस हज़ार बेड लग सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप क्यों उनको वो नहीं बताते? दो दिन में हॉस्पिटल तैयार होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर आप करने की इच्छा रखें, इंटेंशंस होगी तो आप सब कुछ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फिलहाल तो आप सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं।
हम्म। अदिति, जो आप सवालिया निशान खड़ा कर रही हैं, जो विपक्षी पार्टी के नेता हैं उनकी भाषा भी वही है जो आप भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं। आप इस समय विपक्ष का रोल अपनाती हुई नजर आ रही हैं ज़्यादातर, क्योंकि जो विपक्षी पार्टी है उनका भी यही बयानबाजी है कि ये नेता जो है वो बाहर क्यों निकल रहे हैं, और आप भी वही कह रहे हैं कि नेताओं को बाहर नहीं निकलना चाहिए।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि विपक्षी विपक्ष पार्टी के जो नेता हैं वो जितनी पावर इस वक्त उनमें है ना, वही पावर इस वक्त भाजपा के नेताओं में भी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल,
वो भी कोई कहीं कुर्सी पे, एमएलए की कुर्सी पे या कहीं नहीं बैठे हुए हैं, वो भी वही हैं जहाँ पर ये लोग हैं।
बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल, हम्म,
इसलिए एक दूसरे को नहीं बोल सकते। जो एक बार भी कभी इलेक्शन लड़ा है, जिन्होंने कभी एक बार भी जिनको जनता ने वोट दिया है, वो ज़िंदगी भर के लिए जनता के लिए हैं, क्योंकि ज़िंदगी भर के लिए वो पेंशन ले रहे हैं।
हम्म, जनता का सेवा कर। हम्म, हम्म, जी,
उसी एमएलए, एक बार एमएलए बन के एक एमएलए पूरी ज़िंदगी के लिए पेंशन लेता है, तो इसका मतलब वो एक बार लड़ा है तो उसे जनता के लिए ज़िंदगी भर खड़े रहना पड़ेगा, क्योंकि आज भी उसका घर उसी जनता की वजह से चलता है।
हम्म, हम्म। कुछ दिन पहले रविंदर रैना जी ने आर एस पुरा का वहां पर दौरा किया था और उनके साथ और भी जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता थे उन्होंने वहां के अस्पताल का दौरा किया था। और उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो पूर्व विधायक है, पहले भाजपा के विधायक थे, उसके बाद अभी उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी ज्वाइन की है, डॉक्टर गगन भगत, उन्होंने उनके खिलाफ जो है वो एक कंप्लेन दर्ज की है कि उन्होंने एसओपीज़ के रूल्स को वायलेट किया है। क्या आप इसे बिल्कुल सही मानते हैं?
देखिए, अगर उन्होंने किया होगा, कोई एसओपीज़ फॉलो नहीं की होंगी तो वो कंप्लेन कोई भी कर सकता है, सिर्फ उनकी क्या किसी की भी हो सकती है।
हम्म हम्म
जो भी एसओपीज़ फॉलो नहीं करेगा उसकी कंप्लेन करें, और जो कानूनन होगा वो कानून करेगा, उसमें कोई गलत या सही की मैं क्या बोल सकती हूँ, मैं तो वहाँ नहीं थी, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो वो कंप्लेन कर सकते हैं और जो सज़ा किसी के लिए हो वो हो।
हम्म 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 हम्म। तो कल तो कल जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें भी तो एसओपीज़ के रूल्स को वायलेशन हुआ है, वहाँ पर बहुत सारे लोग वहाँ पर इकट्ठा थे, एक गाड़ी में चार लोग सवार थे, तो वो भी कहीं ना कहीं उल्लंघना है। वन फोर्टी फोर इम्पोज है, कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है समय।
<laughs> देखिए, ये सब चीज़ें हैं, बिल्कुल नो डाउट्स एसओपीज़ को फॉलो ना करना, मैं कहूँगी इस वक्त हम सबको फॉलो करना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
और ख़ासकर जब हम किसी पब्लिक प्लेस में होते हैं तो वहाँ पर ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि देन ओनली पीपल में रियलाइज़ कि uh, हमें क्या करना है।
हम्म हम्म।
बट अदरवाइज़ भी मैं ये बोलूँगी कि ये वक्त ये ऐसा है कि जब हमें पता होना चाहिए कि हम अभी अपने जम्मू की आवाज़ कहाँ जाकर उठाएँ, हमें मसलों को हल करना है, बहुत इश्यूज़ हैं, लेकिन इस वक्त आपके पास सिर्फ एक ही इशू है, इस वक्त आपके पास कोई और जिम्मेदारी नहीं है, कोई प्रोटेस्ट पे नहीं बैठा हुआ, कोई कुछ नहीं कर रहा है, सिर्फ एक ही जिम्मेदारी है, वो है हेल्थ डिपार्टमेंट।
हम्म। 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 हम्म बिल्कुल। हम्म।
और वो हेल्थ डिपार्टमेंट, और वक्त ऐसा है कि अभी तक आपको तैयार रहना चाहिए था, पिछली बार ही तैयार हो जाना चाहिए था, लेकिन आपने पिछली बार से लेकर अब तक एक साल हो गया, आपने कुछ भी नहीं किया, कुछ तैयारी नहीं की इससे लड़ने के लिए, और आज, आज भी आप क्या कर रहे हैं, कुछ भी नहीं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
अभी आपको पता चला कि यहाँ पर वेंटिलेटर चलते नहीं हैं।
हम्म। चलते हैं।
Is this statement to give? क्या ये स्टेटमेंट है कि आप यहीं के हैं ना, आप जम्मू के हैं ना, आप जम्मू के रिप्रेजेंटेटिव हैं, और यहीं के रिप्रेजेंटेटिव होकर ये हॉस्पिटल आपके अंडर आता है और आप ऐसी स्टेटमेंट देंगे, आप ये गलत है।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर आप अब भी दौरा करने जा रहे हैं, सब कुछ आप वीडियोस में देख रहे हैं, फिजिकली वहाँ जाने के बाद क्या करना है, आप लोग सब कुछ दिखाते हैं, मीडिया सब कुछ दिखा चुकी है, और अब तो खैर मीडिया का जाना भी बंद कर दिया, ये भी एक गलत है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
मुझे लगता है कि इसे आ, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप सही काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, मीडिया वो भी दिखाती है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
आज तक मीडिया ने वो भी दिखाया जो हम अप्रिशिएट करते हैं डॉक्टर्स को, कोरोना वॉरियर्स बोलते हैं हम लोग, और वो अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन जो डॉक्टर्स, ऐसे भी कुछ डॉक्टर्स हैं जो आज भी वहाँ पर नहीं आ रहे, आज भी ऐसी परेशानियाँ हैं कि रात को वहाँ पर कोई डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। यही कारण है कि सबसे ज़्यादा मौतें जो है वो रात को ही होती है, क्योंकि जो सीनियर डॉक्टर हैं वो यहाँ वहाँ पर मौजूद नहीं रहते और सबसे ज़्यादा मौतों का आंकड़ा भी जो है वो रात को निकल के सामने आता है।
ये एग्जैक्टली बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, ये जो चीज़ें हैं हमें इन्हें हाईलाइट करना होगा, तभी हम सुधार सकते हैं।
हम्म।
यहाँ पर हम इमेज बनाने के लिए लगे हुए हैं कि हमारी इमेज ना खराब हो जाए, मीडिया को, मीडिया अगर अंदर आ गई तो वाई सो।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और रही बात अगर कोई पैनिक ना क्रिएट हो लोगों के बीच में, कोई पैनिक नहीं होता है, पैनिक वो सारे न्यूज़ चैनल्स दिखा रहे हैं तब पैनिक नहीं क्रिएट हुआ, अब क्या होगा?
हम्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा तो नहीं है कि हमारी जम्मू की मीडिया खाली वहाँ जाने से जम्मू में ही पैनिक, हमारे कोई ये कोई अलग ग्रह के लोग थोड़ी रहते हैं या किसी और प्लानट, प्लानट से आए हैं जम्मू कश्मीर में कि यहाँ के लोग ज़्यादा पैनिक ले लेंगे।
हम्म। हम्म।
पूरे देश में चल रहा है सब कुछ, पूरे देश में हर एक हॉस्पिटल में सब कुछ अलाउड है, सारी मीडिया अलाउड है, हमारे जम्मू में ऐसा क्या है?
बिल्कुल। अदिति जी, मैंने अपने इंटरव्यू शुरू होने से पहले आपकी मैंने पोस्ट बताई कि आप नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं किसान मोर्चा की, लेकिन जब हमारी जम्मू कश्मीर के भाजपा के नेताओं से जब हमारी मुलाकात होती है तो वो साफ मना कर देते हैं कि आदिति शर्मा जी हमारी भाजपा नहीं, जम्मू कश्मीर भाजपा के साथ तो आप होंगे ना?
जी। मेरा इनके साथ कोई वो नहीं है ना। मैं जम्मू के मैं मैं अपने पार्टी बिल्कुल मैं पार्टी ऑफिस नहीं जाती, मैंने ये बात बहुत कुछ महीनों से देखिए मैं कई महीनों पहले मैं ये बात बोल चुकी हूँ, जब तक रविंद्र रैना जी वहाँ पार्टी प्रेसिडेंट हैं, स्टेट प्रेसिडेंट हैं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, क्योंकि हम वहाँ किस लिए जाते हैं?
वो क्या कारण है, क्योंकि आप आपके पास इतनी बड़ी
हम वहाँ इसीलिए जाते हैं ना कि हम कोई जनता के काम कर सकें।
हाँ हाँ
तो जब आप जनता के काम करने के लिए वहाँ कोई सुनने वाला नहीं है तो फिर मैं वहाँ लेने क्या जाऊँ?
हाँ।
तो खामखा मेरे पास टाइम वेस्ट करने के लिए वक्त नहीं है। मैं मुझे लगता है कि जो जनता है, जो बेचारी इस वक्त दुखी है, नहीं मैं क्यों नहीं मानती, मतलब वो नेता कोई मेरे थोड़ी होते हैं, नेता तो जनता के होते हैं।
आप रविंदर रैना जी को अपना नेता नहीं मानते आप? हम्म हम्म
मैं <laughs> मेरे पीछे अगर जनता है तो मैं नेता हूँ, मेरे पीछे अगर कोई नहीं, मैं सिर्फ पार्टी की हूँ तो मैं एक पार्टी के खाली एक वर्कर हूँ।
हम्म। तो वो भी तो आप ही की पार्टी के नेता हैं, इसमें एक बड़ी जिम्मेवारी उनके पास है।
बिल्कुल पार्टी की उनके पास एक जिम्मेदारी है, वो पार्टी के एक वर्कर हैं, पार्टी के वर्कर होते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
लीडर तो जनता का होता है, लीडर तो जनता बनाती है, नेता तो जनता बनाती है पीछे खड़े होकर।
हम्म हम्म हम्म।
तो कौन किसके पीछे कितना खड़ा है वो तो जनता देखे। वो
लेकिन बहुत सारी तस्वीरें आपकी कुछ बहुत साल पहले जब आप पार्टी ऑफिस पार्टी ऑफिस में गई थी तो रविंदर रैना जी के साथ आप, आपके साथ जो जो वो वो तस्वीरें आपकी, उसके बाद ऐसा क्या हो गया कि आप उनको अपना नेता ही नहीं मानते?
जी। मेरी मेरी जब मेरी रविंद्र रैना जी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, मेरे बड़े भाई हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
नहीं नहीं। हाँ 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 हाँ
मैं यहाँ सिर्फ काम की बात कर रही हूँ। बात ये है कि अगर मुझे कोई काम है तो मैं उसी इंसान के पास जाऊँगी जो काम करेगा।
हम्म
तो ऐसे मिलने के लिए तो मैं जा सकती हूँ उनसे, रविंद्र रैना जी से कोई और ऐसे क्या मिलने जाऊँ इस वक्त।
हम्म हम्म हम्म
अदरवाइज मुझे काम के लिए जाना है ना, जनता के लिए जाऊँगी ना, तो जनता का काम जहाँ होगा मैं वहाँ जाऊँगी, उसके पास जाऊँगी।
हम्म हम्म
तो मेरा वहाँ ना जाने का कारण सिर्फ यही है कि मेरे पास, मैं सिर्फ जनता के काम के लिए निकलती हूँ।
बिल्कुल।
और मैंने पार्टी में अगर ज्वाइन किया है, एक आइडियोलॉजी को ज्वाइन किया है, मोदी जी की आइडियोलॉजी ज्वाइन की है मैंने, और उस आइडियोलॉजी का मैं पूरा सम्मान करती हूँ, भारतीय जनता पार्टी के स्लोगन का सम्मान करती हूँ, nation first, party second, self last.
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
तो इन चीज़ों का सम्मान करते हुए मैं बिल्कुल उनकी जो आइडियोलॉजी है वो लोगों तक पहुंचाने का ज़रूर काम करूंगी, लेकिन कुछ एक दो नेताओं की वजह से कोई पार्टी नहीं होती है।
हम्म
मतलब पार्टी कोई किसी एक नेता पे सीमित नहीं है कि अगर वो नहीं रहेगा तो पार्टी ख़त्म हो जाएगी, ऐसा नहीं होता।
हम्म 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 हम्म।
पार्टी जनता ने बनाई है, सपोर्ट करके बनाई है, वर्कर्स ने बनाई है, काम करके बनाई है, दिन रात मेहनत की है पार्टी के लिए।
पिछले कुछ दिनों रंधावा जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने भी अपने ही नेता के खिलाफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा बातें बोली थी, अपनी पार्टी के खिलाफ वो चले गए थे, उनके बाद उनके उसके बाद एक उनके पास कार्रवाई भी हुई थी। तो आपको कभी डर नहीं लगता कि आप लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ आप बोलती हुई नजर आती हैं, तो आपको कभी डर नहीं लगा कि आपके आपके जो आप हैं, आप बोलती रह, रहती हैं भाजपा के खिलाफ, तो आप पर भी कभी कोई कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, पहली बात तो ये है कि मैंने किसी की कार्यशैली के ऊपर बात की है और मैंने किसी कभी पार्टी के बारे में बात नहीं की।
हम्म
आज तक मैंने कभी मोदी जी के बारे में, कभी पार्टी के बारे में, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में कुछ नहीं कहा है, ना मुझे कुछ गलत लगा। जिस दिन लगेगा मैं ज़रूर बोलूँगी।
हम्म हम्म
मैं ये भी कहूँगी कि मैं जिस दिन लगेगा मैं ज़रूर बोलूँगी, जिस दिन मेरा दिल कहेगा मैं कहूँगी।
हम्म
और आज मैं अगर कहती हूँ तो मैं किसी ये सोच कर नहीं कह रही कि वो किसी पार्टी का कोई हमारे नेता ये हैं। हाँ, उनके पर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है वो अगर निभाएंगे तो मैं उनको अप्रिशिएट करूँगी। मैं सबसे पहले इंसान होंगी जो उनकी उस दिन भी तारीफ़ करूँगी।
हम्म।
लेकिन अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो जो करते हैं वो मैं बोलती हूँ। आप मुझे बताइए, अगर कोई जनता
आपको लगता नहीं कि आपने कल अपनी वीडियो में कुछ ज़्यादा ही बोल दिया? आपने कहा कि ऐसे लोगों को जूते पड़ने चाहिए।
नहीं, मैंने नहीं कहा कि जूते पड़ने चाहिए।
हाँ।
मैंने ये कहा कि अगर ऐसा कोई इस तरीके इस वक्त भी अगर पॉलिटिक्स करेंगे तो लोग पकड़ के मारेंगे।
हाँ। इस हाँ। हाँ।
और ये सच है, सिर्फ मैं एक किसी पॉलिटिकल लीडर की बात नहीं कर रही, कोई भी हो, इंक्लूडिंग मी।
हाँ।
अगर इस वक्त भी हम लोगों के साथ धोखा करेंगे या इस तरीके का बिहेवियर करेंगे तो लोग जूते मारेंगे आके।
हम्म। हम्म।
ये एक वार्निंग स्टेटमेंट थी, ये सबके लिए, हर एक पॉलिटिकल लीडर के लिए है, कोई भी हो।
हम्म। हम्म।
मैं किसी एक की बात नहीं करती।
हम्म।
हाँ, इनके लिए ज़रूर है क्योंकि मैं समझती हूँ कि मेरी मेरे पार्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त इनके ऊपर है, तो मैं ज़रूर बोलूँगी।
हम्म।
और जो ग्राउंड पे वर्कर्स हैं हमारे, वो आज तक, आज की डेट में ये सब बर्दाश्त कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और अ, मैं बस यही कहूँगी कि अभी सुधर जाइए, <laughs> थोड़ा पॉजिटिव वे में अपने आप को लीजिए।
हम्म।
बाकी अ, मैं इतना ही कहूँगी कि किसी भी पार्टी लीडर के खिलाफ बोलने का मतलब ये नहीं होता कि हम पार्टी के खिलाफ हैं।
हम्म।
पार्टी एक लीडर से नहीं होती, एक आदमी से पार्टी नहीं होती।
बिल्कुल। एक परिवार होता है, एक संगठन होता है, उसमें बहुत सारे लोग होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर उसमें कोई गलत करेगा तो उसके खिलाफ हम बोलेंगे ताकि पार्टी को भी पता चले, सबको पता चलना चाहिए। और जनता जानती है।
हम्म।
आज मैं आपको बोल दूं कि पार्टी लीडर हमारे बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो
हम्म। एक चापलूसी बहुत बहुत मायने रखती है एक पार्टी में, अगर हमें आगे जाना है तो।
वाई टू, बिल्कुल, देखिए वो वो लोग करते हैं जिन्हें उनसे कुछ चाहिए होगा।
हम्म। सही होता है।
मुझे उनसे कुछ नहीं चाहिए, मैं उनसे कुछ नहीं चाहती।
हम्म।
आप पूछ लीजिए जाके, उनके पास मेरा बायोडाटा भी नहीं होगा, मैंने आज तक कभी किसी को नहीं दिया है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे उनसे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरी जनता का बहुत प्यार है।
हम्म। हम्म।
वो जब दुखी होगी मैं बोलूँगी, जो उन्हें दुखी करेगा मैं उसके लिए ज़रूर बोलूँगी उसके खिलाफ।
आखिरी में चलते चलते आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा, स्वास्थ्य सुविधाओं की पोल पूरी तरह से खुल चुकी है, जनता परेशान है जीएमसी जाने से।
हम्म।
आज हर कोई व्यक्ति जो है वो कांपता है कि अगर हम जीएमसी चले जाएंगे तो मुझे लगता नहीं कि वो सोचते होंगे कि हम बाहर आ पाएंगे।
बिल्कुल। जी हाँ।
पत्रकारों का जाना वहाँ पर मना कर दिया, वीडियोग्राफी करने से वहाँ पर पत्रकारों को मना कर दिया गया है। आप क्या चाहती हैं कि किस तरह के बदलाव होने चाहिए इस कोरोना महामारी से? अगर हमें जंग जीतनी है तो हमें किस तरह के कदम जो है वो उठाने चाहिए?
सबसे पहले तो हमें बहुत ट्रांसपेरेंट होना चाहिए।
हम्म।
जो हमारे पास है बोलिए ये है, जो नहीं है वो बोलिए नहीं है, ताकि उसका इंतज़ाम सही तरीके से बहुत ऑनेस्टली किया जा सके, ताकि सेंटर को भी पता चले, सबको पता चले ये चीज़ हमारे पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
और जो एडमिनिस्ट्रेशन में आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे बदल बदलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिनके इतनी देर होने से आज तक एडमिनिस्ट्रेशन को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो उसे बिठाने का कोई मतलब ही नहीं बनता उस इंसान को, उसे हटाइए वहाँ से, कोई अच्छा आदमी लाइए जो काम कर सके।
हम्म। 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 हम्म।
मैं अटल डुल्लू जी की बात कर रही हूँ, इस वक्त उनके हाथ में पता नहीं क्या, वो कुछ नहीं लग रहा, मुझे नहीं लग रहा उनके हाथ में कुछ रहा है।
हम्म। हम्म।
और ऐसा ना हो कि किसी और के भी हाथ में कुछ ना रहे तब तक हम तब उन्हें हटाएं।
इसे इमीडिएटली इस आदमी को यहाँ से हटाना चाहिए उनकी पोस्ट से, ताकि कोई और अच्छा आदमी जो काम करना जानता है, जो इंसानियत के लिए काम करना जानता है, उसे लाइए और जो काम करे और एडमिनिस्ट्रेशन, हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो थोड़ी सी सुधरे, कम से कम हम इस पैंडमिक से बाहर निकले।
हम्म हम्म।
और अगर ये फैल गई तो बहुत बुरा होगा।
अदिति जी, आपने कहा कि जो हमारे पास है वो मानी हमारे पास है, वेंटिलेटर हमारे पास हैं लेकिन वो यूज़ में नहीं है। 12 से 15 वेंटिलेटर जो हैं वो बिना चले हुए ख़राब हो गए, लेकिन जो हमारे पास चीज़ है हम उसका भी इस्तेमाल नहीं कर पा रहे।
चौदह है। देखिए, पहली बात तो ये है, इस पैंडमिक की बात नहीं है, पैंडमिक से पहले भी हमारा यही हाल था, वेंटिलेटर्स तब भी नहीं चलते थे।
हम्म। हाँ। हाँ।
वो एक वो नीचे बैलून वाले हैं, उसको बेचारे को पंप कर करके बेचारे वो जान बचाते हैं लोगों की।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
तो कुछ नहीं है वहाँ पर हॉस्पिटल में, ग्लूकोज लगता है, बीमारी समझ में आ गई ठीक है, तुक्का लग गया तो ठीक है, नहीं लगा तो ले जाओ दिल्ली ले जाओ, लुधियाना ले जाओ, ना नहीं नहीं रेफर कर देते हैं उसी वक्त, मतलब दो मिनट में।
हम्म। हम्म। भगवान भरोसे रेफर कर देते हैं। हमारे हमारे हाथों में कुछ नहीं है।
अरे क्या आपको एक <laughs> एक एक वाकया बता दी हूँ कि इन्होंने मोर्चरी में एक आदमी को लाश भेज दी, उसके घर वाले जब लेने आते हैं तो वो मोर्चरी से <laughs> आदमी जो है वो दीवार पकड़ पकड़ के बाहर निकल रहा होता है।
अभी तक जम्मू संभाग का सबसे बड़ा अस्पताल है। हाँ। हाँ। हाँ।
तो आधे लोग तो डर गए उस वक्त वहाँ पर देखकर।
हाँ। डर गए। हाँ।
मतलब आप अब इससे बात, इससे बड़ी आपको क्या बात बताऊँ कि मोर्चरी में आपने किसी को छोड़ दिया मृत घोषित करके और वो मरा हुआ जिंदा होकर बाहर आ गया।
हम्म। मोर्चरी में। हम्म। हम्म, और वो मरा हुआ। हाँ।
एक बार इन्होंने किसी को मृत घोषित किया, वो जाके शमशान घाट में जिंदा हो गया, उसका ग्लूकोज लेवल नीचे चला गया था, शुगर डाउन हो गई थी, उनको इसने मृत घोषित कर दिया और वो शमशान घाट में जाके जिंदा हुआ।
हाँ। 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 ये ये चीज़ बहुत देखने को मिलती है।
आरएसपुरा का
अगर किसी को पाँव पर भी चोट आती है, ये सबसे ये वो लगाते हैं, अपने ग्लूकोज लगाते हैं जिसकी उसको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। ये ये चीज़ें बहुत सारी देखने को मिलती है वहाँ पर।
पता नहीं, देखिए बिल्कुल, देखिए अगर आप कहीं पीजीआई में जाएंगे, आप एम्स में जाएंगे, किसी और डॉक्टर कहीं और अच्छे हॉस्पिटल में देखेंगे तो वहाँ पर सबसे पहला ये प्रक्रिया नहीं होती।
हाँ। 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 नहीं होती।
कई मतलब मैं, मेरे कई मित्र हैं जब वहाँ पर एडमिट हुए थे तो हम उन्हें लेकर किसी को गए थे तो उन्होंने कहा कि, मैंने कहा कि आपने ग्लूकोज नहीं लगाया जो जनरली जो मतलब हमने देखा है अपने यहाँ पर, एंड उन्होंने कहा कि ग्लूकोज की ज़रूरत ही नहीं है, जब तक आप मुँह से खा रहे हैं पी रहे हैं आपको ग्लूकोज क्यों लगाना है भाई।
हम्म। हम्म। देखा हुआ है बिल्कुल। ज़रूरत ही नहीं, बिल्कुल। हाँ।
<laughs> ग्लूकोज तब लगाया जाता है जब आप खाना खा नहीं सकते, पानी नहीं पी सकते, ओनली then.
हाँ, खा नहीं सकते। हम्म।
तो खैर जो भी था, मतलब ये एक चीज़ है जो ये अच्छी तरह से करना जानते हैं, उसी वजह से अगर कोई ठीक हो गया तो ओके, बाकी कुछ इंजेक्शन वगैरह वो काम कर गए तो कर गए, अदरवाइज डायग्नोज नहीं कर पाते आप।
हम्म। ओके। हाँ। बिल्कुल।
तो खैर अब मैं उन चीज़ों में अभी आज नहीं बोलूँगी, लेकिन आज सिर्फ इतना ही कह सकती हूँ कि प्लीज़ अपना काम ऑनेस्टली करें।
हम्म।
ये बीमारी अगर फैल गई तो ये हम सबके लिए दुखद होगा, हम सब इसके लिए इसके बीच में आ सकते हैं।
बिल्कुल।
ये सिर्फ जम्मू की जनता कोई अलग नहीं है, हमें कोई वरदान नहीं मिला है भगवान से, हम भी यहीं पर हैं, हम भी यहाँ पर बीच में हो सकते हैं उस बीमारी का शिकार।
हम्म। हम्म। बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल।
इसलिए प्लीज़ अभी अपनी अपनी जिम्मेदारियों को समझें और इसे यहीं रोकने की कोशिश करें। जो आज तक हुआ है उसे भी भूल जाइए, सारे पाप धुल जाएंगे आपके अगर आप अब भी जम्मू कश्मीर को बचा गए।
हम्म, भूल जाइए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आदिति जी हमसे बातचीत करने के लिए। तो अभी भी सुधरने का मौका है और हम सबको, जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, उन्हें पार्टी पॉलिटिक्स से उठकर इस समय समाज सेवा करनी चाहिए, ना कि इस समय पॉलिटिक्स करनी चाहिए, क्योंकि इस समय महामारी पूरे हिंदुस्तान में अपनी चरम सीमा पर है और अब सिर्फ कोरोना वायरस ही नहीं बल्कि ब्लैक फंगस को भी जम्मू कश्मीर में महामारी घोषित कर दिया गया है। और अब हमें स्वास्थ्य सुविधाओं की तरफ ज़्यादा चिंता करनी पड़ेगी, क्योंकि जब तक हमारी स्वास्थ्य सुविधाएं ठीक नहीं होंगी, हम इस कोरोना महामारी से जीत हासिल नहीं कर सकेंगे। अब जितनी भी आपको अपनी पार्टी मीटिंग्स करनी है आप करिए, लेकिन जनता के लिए आप ज़रूर सोचें कि जनता की इस समय हालत क्या है। और आदिति शर्मा जी से हमने बातचीत की है, जो हमेशा अपने ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ बोलती नज़र आती हैं और बेबाकी से बोलती हैं, डरती नहीं हैं, और जो सच है उसका सामना करना हर किसी का दायित्व बनता है, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो। और हम सैल्यूट करते हैं आदिति शर्मा जी को, जो हमेशा सच का सामना करती हैं। बने रहें द पब्लिक के साथ। धन्यवाद।